वेल्कम विवर्स आपका स्वागत है मेरे चानल जोतीज रसेपी पर तो आज हम बनाने जा रहे हैं मसालेदार चटपटी हरी मिर्ची वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना भूले जिससे आपको मेरे हर वीडियो का नोटिफिकेशन समय समय पर मिलता रहें सो नाव लेट्स कुक टुगेदर तो मसालेदार चटपटी हरी मिर्च बनाने के लिए हमें सौ ग्राम हरी मिर्ची लेना है इससे हमें अच्छे से धोकर पोच लेना है हमें मिर्ची को इस तरह से बीच में से चीरा लगाना है अगर आप बीच पसंद नहीं करते हैं तो आप इसमें से बीजे निकाल लीजिए इस तरह से हमें सारी मिर्चियों को चीरा लगाना है आप इस तरह की मोटी मिर्ची भी यूज़ कर सकते हैं जो कम तिकी होती है अब हम इस मिर्ची के लिए मसाला बनाएंगे तो ग्यास पर हमने एक कड़ाई चड़ाई है और उसमें 2-3 चमच तेल डालेंगे तेल गरब होने पर हम इसमें 3-4 चमच बेसन डालेंगे बेसन को हमें अच्छे से भुनना है बेसन नीचे कड़ाई में लगना नहीं चाहिए करके हमें इसे लगातार चलाते रहना है बेसन हमें अच्छे से भुनना है ताकि वो कच्चा न gin रहे अब हमारा बेसन अच्छे से भुन चुका है अब हम इसमें मसाले अट करेंगे आधा चमच हल्दी पौडर डालेंगे एक चमच लाल मिर्च पौडर डालेंगे एक चमच गरम मसाला चार चमच हम इसमें धनिया पौडर डालेंगे अब हम इसमें आधा चमच सौफ पौडर डालेंगे एक चमच कसूरी मेथी एक चमच जीरा पौडर दो चमच अमचूर पाउडर डालेंगे एक चमच काला नमक और आधा चमच साधा नमक डालेंगे अब हम सभी मसालों को बेसंद में अच्छे से मिक्स करेंगे गैस की फ्लेम हमें लो ही रखना है मसाला भुनते वक्त इसकी खुश्ब बहुत ही बहतरी ना रही है मसाला हमें अच्छे से लगातार चलाते रहना है ताकि सभी मसालों का फ्लेवर अच्छे से आए अब लगबग हमारा मसाला अच्छे से तयार हो गया है अब हम इस एक बावल में निकालेंगे और ठंडा होने देंगे तो इस तरह से हमारा चट्पटा मसाला तयार है अब हमने जो मिर्ची काटकर रखी है उसे लेना है और इस तरह से हमें मसाले को मिर्ची में भरना है आप मोटी मिर्ची भी इस्तमाल कर सकते हैं जो थोड़ी कम तिखी रहती है इस तरह की मिर्ची खाने का स्वाद दुगोना कर देती है सभी मिर्चियों का हमने इस तरह से मसाले से भर दिया है अब एक कड़ाई में हमें तेल लेना है तेल गरम होने पर हम उसमें आधा चम्मच राई डालेंगे एक चम्मच जीरा और चुटकी भर हिंग डालेंगे और अब हम इसमें मसाले वाली मिर्च डालेंगे इसे अच्छे से अलट पलट करेंगे और थोड़ी देर के लिए ढखकर पकाएंगे मिर्च को में एक दम धीमी आज पर पकाना है ताकि वो जेले नहीं आप देख सकते हैं मिर्ची मस्त पक रही है मिर्ची को में धीरे धीरे चलाना है मिर्ची लगबख पक चुकी है आप देख सकते हैं मिर्ची का रंग बदल गया है मिर्ची के लिए जो हमने मसाला बनाए थे अब वो हम उसमें डालेंगे मिर्ची को उपर से भी मसाला लगेगा धीरे धीरे मसाले को मिर्ची में मिक्स करेंगे आप इसे रोटी, पराठा, दाल चावल के साथ खा सकते हैं अब हम इसमें और थोड़ा सा मसाला डालेंगे और एक चमच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और मिर्ची को अच्छे से मिक्स करेंगे ये कश्मिरी लाल मिर्च पाउडर है जो तीखी नहीं रहती अगर आप ज़्यादा मिर्ची खाना पसंद करते हैं तो डाले या फिर इसे स्कीप कर दे मिर्ची और मसाला जबरदस्त भून चुके हैं यह बहुत ही सिंपल रसेपी है स्टेज पर अब हम गैस बंद कर देंगे और ढग देंगे आशा करती हूँ आप इसे ज़रूर ट्राइ करेंगे और इस तरह से हमारी मसालेदार चटपटी हरी मिर्च तयार है तो मुझे उमीद है आपको इस सिंपल सी रसेपी ज़रूर पसंद आई होगी रसेपी पसंद आई हो तो प्लीज लाइक शेर और सबस्क्राइब कीजे और कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताए मुझे आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा और अब मैं आपसे मिलती हूँ एक नई वीडियो में एक नई रसेपी के साथ प्लीज आपके के साथ झाल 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 झाल